हर साल भादरपद महा के शुकलपक्ष की चतुरदशी तिथी को अनन्द चतुरदशी मनाई जाती है इस साल 28 सितंबर को अनन्द चतुरदशी है इस दिन जगत के पालनहार भगवान विश्णु के अनन्द स्वरूप की पूजा उपासना की जाती है इस दिन गणेश विसर्जन भी किया जाता है सनातन शास्त्रों में निहित है कि भादरपद महा के शुक्लपक्ष की चतुर्टी के दिन भगवान गणेश का अफ्तरण हुआ अन्तह इस दिन से लेकर अनन चतुर्दशी तिथी तक भगवान गणेश की विदेविधान से पूझा और सेवा की जाती है अनन चतुर्दशी तिथी पर भगवान गणेश की प्रतिमा का विसर्जन किया जाता है आए इस वीडियो में जानते हैं गणेश विसर्जुन का शुप समय क्या है साथ बचकर 42 मिनट तक शुप समय है इसके पश्च्वात प्रातहकाल 10 बचकर 42 मिनट से लेकर दोपहर 3 बचकर 11 मिनट तक है इस दोरान सादक भगवान गणेश की प्रतिमा का विसर्जुन कर सकते हैं अनन्ज चतुरदशी तिती पर राहुकाल दोपहर 1 बचकर 42 मिनट से लेकर 2 बचकर 11 मिनट तक है संध्यकाल में 6 बचकर 11 मिनट से लेकर 9 बचकर 12 मिनट तक गणेश विसर्जुन का शुब मोरत है इस दोरान भी भगवान गणेश की प्रतिमा का विसरजुन कर सकते हैं वही मध्यरात्री में सार्वजनिक प्रतिमा विसरजुन के लिए मान ने समय 12 बचकर 12 मिनट से लेकर 1 बचकर 42 मिनट तक है इस दुरान सार्वजनिक स्थालो पर स्थापित गणेश जी की प्रतिमा का विसर्जुन कर सकते हैं